इसलिए अब कोई बाइबल प्रचार करने का चांस प्रभु यीशु मसीह के पास नहीं है। परंतु जो बातें प्रभु बोल गए ना, जिसको बाइबल में संकलित कर दिया गया है, वो तो आपके हाथ में है। उठाए जाने के पहले भी धरती पर होगा और सात साल के महाक्लेश काल में भी बाइबल की प्रतियां धरती पर होंगी। परंतु जो प्रभु प्रचार कर रहा था वो समाप्त हो जाएगा। मनुष्यों को प्रचार करने का अधिकार समाप्त हो जाएगा, क्योंकि प्रचार करने वाले तो उठा लिए गए। इसलिए प्रभु एलिय्याह और मूसा को इसी बाइबल में से बातें बताने के लिए भेजेगा। और उसके साथ साथ आप स्वर्गदूत, क्योंकि इंसानों को सुसमाचार सुनाने का वक्त अब खत्म हो गया। ये वे लोग हैं जिनके हाथ में बाइबल की प्रतियां हैं। तब इसी बाइबल की प्रतियों में से स्वर्गदूत लोग यहां सुसमाचार सुनाएंगे। और इस सुसमाचार में बहुत बड़ी बातें नहीं हैं, परंतु बहुत छोटी सी बात है। और वो बात ये है, बड़े सातवें पद में लिखा है, बड़े शब्द से कहा, परमेश्वर से डरो, हैव फियर विद गॉड, और उसकी महिमा करो। ये दो विषय हैं जिससे कि जो प्रतियां बाइबल की पढ़ी हैं उनमें से परमेश्वर का भय पैदा करने के लिए और परमेश्वर के प्रति महिमा करने के लिए प्रेरणा दी जा रही है। सुसमाचार है। वे गॉस्पेल प्रीच नहीं कर रहे हैं, परंतु जो ऑलरेडी गॉस्पेल प्रीच्ड कर दिया गया है उसको इंस्पायर कर रहे हैं। तो ये स्वर्गदूत सबको कह रहे हैं, हर जाति, हर भाषा, हर कुल के लोगों को बोल रहे हैं कि तुम परमेश्वर से डरो। पर यहां पर ऐसे लोग होंगे जो इन स्वर्गदूतों की सुनने के बाद भी मानने को तैयार नहीं होंगे। देखो, प्रभु ऐसे किसी को भी डंडा नहीं मारता है, बता जता के मारता है। भाई यहां जो लोग हैं वे स्वर्गदूतों के द्वारा संदेश सुन रहे हैं कि परमेश्वर से डरो, फिर भी नहीं मान रहे हैं। परमेश्वर की महिमा करो, फिर भी नहीं मान रहे हैं। ये ढिटाई कर रहे हैं, अपनी आवश्यकता जुटाने में लगे हुए हैं।
धन पाने में लगे हुए हैं, राजनीति के औहदे पर आने के लिए दर्शन देख रहे हैं। वे इस धरती पर महान होना चाहते हैं। और आपको मालूम हो, जब कभी भी किसी भी व्यक्ति को धरती पर सुप्रीम, चाहे वे फिल्म इंडस्ट्रीज में हो, चाहे वे बिजनेस में हो, चाहे वे पॉलिटिक्स में हो, जिसको भी सबसे सुपर दुनिया में बनना है तो उसकी, उसे इल्यूमिनाटी अर्थात गुप्त संस्था का सदस्य होकर के उनकी सलाह मानना पड़ता है। केवल इल्यूमिनाटी ही है, केवल गुप्तचर संस्थाएं ही हैं जो किसी व्यक्ति को विश्वव्यापी अधिकार दे सकती हैं, चाहे वे व्यापार में हो, चाहे वे राजनीति में हो, चाहे वे फिल्म इंडस्ट्रीज में हो। और उन्हें उनकी बात माननी पड़ती है और उन्हें इल्यूमिनाटी के संकेत देने पड़ते हैं। इसलिए हर एक्ट्रेस नाचते नाचते इन तीन उंगलियों को ऊपर करके अपनी इंडेक्स फिंगर और इस अंगूठे को एक करके, एक आंख बंद करके एक आंख खोलने का प्रयास करेगी, लाइक this. यह एक सिग्नल है इल्यूमिनाटी का, जिससे कि वो फुलफिल कर देते हैं कि तुम हमारे पक्ष में हो, तुम हमारी सदस्यता में हो। या फिर ये जो दो उंगली हैं, इस तरीके का जो संकेत है वह शैतान के दो सींग हैं। आप बच्चों के साथ सावधान रहें, बार-बार इस प्रकार का अभिवादन अंधकार की सत्ता को न्योता देता है। ये सैटेनिक सिग्नल्स हैं जिससे दुरात्माएं आकर्षित होती हैं। इसलिए आप फोटो खिंचाते समय अपने बच्चों को यदि इस प्रकार का सिग्नल देने के लिए यदि हंसी मजाक में अनुमति दे रहे हैं तो ये सैटेनिक साइन है। इससे अंधकार की सत्ता को हम कहते हैं कि तुम्हारे हम पक्ष में हैं। और आपको मालूम होवे, जो सिक्का जारी किया गया है 2012 और 2017 को प्रोड्यूस किया गया, उस सिक्के में एक और भारत का, पूरी दुनिया का चित्र है, मानचित्र है, और उसमें 10 नंबर डले हुए हैं। और ये 10 नंबर धरती के 10 कॉन्टिनेंट्स के आधार पर हैं। और प्रकाशित वाक्य में आपने 10 सींग वाले 13वें अध्याय में, प्रकाशित वाक्य के 13 अध्याय में आपने, अ, 10 सींग और सात मुकुट की बातें देखी होंगी। एक पशु मैंने पृथ्वी में से निकलते हुए, समुद्र में से निकलते हुए देखा, जिसके दस सींग हैं और सात सिर हैं, और उसके सींगों पर दस राज मुकुट हैं और उस पर निंदक का नाम एबोमिनेशन। और आपको जानकारी मिले तो जितने भी फिल्म इंडस्ट्रीज में सबसे सुपर होना चाहते हैं उनको गुप्त संस्था ही, गुप्त सोसाइटी ही उन्हें महान बनाने की अनुमति देती है। राजनीतिक नेताओं में से जो सबसे सुप्रीम होना चाहते हैं वे इसी गुप्त सोसाइटी के सदस्य होने के बाद भी वे सुप्रीम हो सकते हैं। धरती पर सबसे बड़ा धनी यदि कोई होना चाहता है तो उसे <clears throat> इस गुप्तचर संस्था का, आ, संस्था का सदस्य होकर के उसका सलाह मानना पड़ता है और उन्हें किसी न किसी तरीके से ये संकेत देने के द्वारा हम किसी उसके हैं ऐसा प्रमाणित करना पड़ता है। उस सिक्के में एक और विश्व का चिन्ह है और वहां दस नंबर डले हैं। एक नंबर इजराइल, दो नंबर रोम, तीन नंबर अमेरिका। इस तरीके से पूरी दुनिया को दस कॉन्टिनेंट्स में बदल के रखा है, जो वन वर्ल्ड गवर्नमेंट के दस प्रतिनिधि होने के सबूत देते हैं। और दूसरे ओर एक पिरामिड है और इस पिरामिड में एक आंख बनी है और उससे रोशनी निकल रही है। वन आइज, एक आंख, ये एक ही आंख है और ये एक आंख जो है सैटेनिक साइन है, जो डॉलर में भी देखा जाता है। और पिरामिड अर्थात तिकोने के बीच में एक आंख का होना और उससे निकलना। इसलिए नाचते नाचते जितने भी सुपर डांसर हैं वो एक बार छः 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 तीन उंगलियों को गोल करके आंख अंदर डाल करके कहेंगे, या फिर, या फिर एक और, एक मिनट, ये सारे सिग्नल्स जो हैं, और एक और सिग्नल है, ये जो पिरामिड बनाया जाता है उंगली से और उसको यूं देखा जाता है, ये सब कुछ कहीं ना कहीं सैटेनिक साइंस है। पर बाइबल का परमेश्वर कहता है, स्वर्गदूत कहता है परमेश्वर से डरो। हम बात कहां आ रहे थे कि मनुष्य अपने आप को धरती में सबसे धनी बनाने में, राजनीतिक अवसर पर सबसे महान बनने में, व्यापार में सबसे ज्यादा, फिल्म इंडस्ट्रीज में सबसे सुप्रसिद्ध एक्ट्रेस एक्टर बनने के लिए उसको कहीं ना कहीं गुप्त संस्था के साथ समझौता करना पड़ेगा और उसके साइन को लेना पड़ेगा। जब यीशु अभी धरती पर नहीं आए हैं, बॉडीली मैनिफेस्टेशंस हैं, परंतु सात साल के महाक्लेश काल में ये जो वन वर्ल्ड गवर्नमेंट जो सैटेनिक वर्ल्ड की कंट्रोल में चली जाएगी, वो तुम्हें इस निशान का ओरिजिनल प्रिंट आपके हाथ में लगा देगी, आपके माथे पर लगा देगी। अब आपको मालूम होवे, जितने लोग इस पशु की मूरत की पूजा कर रहे हैं, जितने लोग उसके मा-, अपने माथे पर उसका निशान लगा रहे हैं, जितने लोग उसका अपने हाथ में उसकी छाप ले रहे हैं, जो परमेश्वर के प्रकोप की निरी मदिरा में डाले जाएँगे, वे सारे वे लोग हैं जो सुप्रसिद्ध होना चाहते हैं, जो धरती में महान होना चाहते हैं, जिनको सुपरस्टार बनने की जरूरत है, वो सुपर हीरो बनना चाहते हैं, सुपर बिजनेसमैन बनना चाहते हैं। और इसी कारण से वे कहीं ना कहीं इस गुप्त संस्था इल्यूमिनाटी के सदस्य होने के कारण उन्हें मार्क लेना पड़ेगा, उन्हें निशान लेना पड़ेगा कि तुम मेरे हो। और ऐसा करने के द्वारा यह जो अंधकार की सत्ता है, जिसमें पुराना अजगर, ख्रिस्त विरोधी और झूठा भविष्यद्वक्ता, यही ख्रिस्त विरोधी है जो लाल अजगर के लिए काम कर रहा है बॉडीली, बॉडीली, अ, अ, फॉर्मेशन में। वो तो अदृश्य है, वो तो गुप्त है, उसको देख नहीं सकता कोई, वो बोलेगा तो सुन भी नहीं सकते, इसलिए उसने देह में, और यही कारण था कि अदन के बगीचे में भी वो सांप के शरीर में होकर के आदम और हव्वा से बा-, आदम हव्वा से बात करने गया था, क्योंकि उसको बॉडी चाहिए। ये ख्रिस्त विरोधी जो है वो शरीरधारी होगा, जिसके बारे में हम ऑलरेडी बता दिए हैं, और वो एकदम से प्रकट होगा विनाश का पुत्र।